जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अक्षय नवमी के दिन ऐसे कौन से काम हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए। इस दिन ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनको करने से आपको बचना चाहिए, अन्यथा पुण्य के स्थान पर आपको पाप लग सकता है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को अक्षय नवमी कहा जाता है। इस दिन आंवले के वृक्ष के नीचे बैठकर भोजन करने का बड़ा ही महत्व होता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय नवमी के दिन आंवले के वृक्ष की पूजा होती है। इस दिन आंवले के पेड़ के साथ साथ भगवान विष्णु जी की पूजा भी की जाती है। दोस्तों, अक्षय नवमी के दिन स्नान, पूजा और दान करने से अक्षय फल की प्राप्ति होती है, अर्थात जन्मों जन्मों तक उस पुण्य का फल आपको मिलता रहता है। आपको बता दें कि इस दिन श्रीफल यानी कद्दू का गुप्त दान करके अगरबत्ती, फूल, रोली, चावल से पूजा कर गाय का घी, अन्न, फल, दक्षिणा के साथ ब्राह्मण को देने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। इसी कारण से इसे कुष्मांड नवमी भी कहते हैं। इस दिन गुप्त दान व आंवले के दान का भी विधान है। तो चलिए जानते हैं कि ऐसे कौन से काम हैं जो आपको अक्षय नवमी के दिन नहीं करने चाहिए। दोस्तों, आंवला नवमी यानी अक्षय नवमी के दिन ना तो किसी से पैसा उधार लेना चाहिए और ना ही किसी को पैसा उधार देना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा अक्षय नवमी के दिन साफ सफाई का भी विशेष ध्यान रखें। इस दिन घर को अच्छी तरह से साफ सुथरा कर लें ताकि आपके घर में लक्ष्मी का वास बना रहे। आपको बता दें कि जिस प्रकार से इस दिन किए गए अच्छे कार्यों का फल अक्षय रहता है, वैसे ही इस दिन शास्त्रों के विरुद्ध किए गए कार्यों का फल भी अक्षय हो जाता है। जिन कार्यों की सजा आपको जन्मों जन्मों तक भोगनी पड़ती है। अतः इस दिन कोई भी शास्त्र के विरुद्ध काम ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। इस दिन कोई भी गलत काम ना करें। दोस्तों, अक्षय नवमी के दिन भूल कर भी आंवले के पेड़ को नहीं काटना चाहिए, नहीं तो आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं होगा।
इसके अलावा आंवला नवमी के दिन आंवले के पेड़ के आसपास की जगह को गंदा ना करें, क्योंकि इस वृक्ष में भगवान विष्णु और भगवान शिव जी दोनों का ही वास माना गया है। इसके अलावा इस दिन तामसिक भोजन और मदिरा पान भी ना करें, इसके आपको दुष्परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। आपको बता दें कि अक्षय नवमी के दिन आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर ताश, जुआ आदि ना खेलें, अन्यथा माता लक्ष्मी आपसे रुष्ट हो जाएंगी। और इस दिन किसी निर्धन या किसी जरूरतमंद व्यक्ति का या किसी ब्राह्मण का निरादर भूल कर भी ना करें, गलती से भी उनका इस दिन अपमान ना करें। दोस्तों, अक्षय नवमी के दिन भूल कर भी आंवले के पेड़ पर चढ़ना नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपसे माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। और इसके अलावा ध्यान रखें कि इस दिन आपको आंवले को अपने घर से बाहर नहीं फेंकना चाहिए। ऐसा करने से भी माता लक्ष्मी आपके घर से बाहर चली जाती हैं। तो दोस्तों, ये थे वे कार्य जिसे आपको अक्षय नवमी के दिन गलती से भी नहीं करना चाहिए। इन बातों का ध्यान रखकर आप अक्षय नवमी के दिन अक्षय धन के भंडार की प्राप्ति कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।